Hello everyone, welcome to study time with new informative video. UPPSC से हर साल आपको पता है कि पीसीएस की वैकेंसी जो है वो आती है, पीसीएस का नोटिफिकेशन है जो आता है। तो pcs 2023 के लिए जो है वो आयोग में अध्याचन आना शुरू हो गए हैं और आप सभी को पता है कि इसका जो नोटिफिकेशन है इसी समय आता है और मई जून के समथिंग इसकी जो परीक्षा होती है। तो परीक्षा की तिथि तो पहले ही घोषित कर दी गई है कि कब इसकी परीक्षा होनी है और बच्चे बस इंतज़ार कर रहे हैं इसके नोटिफिकेशन का। तो देखिए नोटिफिकेशन जो है अभी थोड़ा सा जो टाइम है वो लगेगा, फरवरी के सेकेंड या थर्ड वीक तक आपको जो इसका नोटिफिकेशन है वो देखने को मिलेगा। और जो अध्याचन है वो आयोग में आना शुरू हो गए हैं, लेकिन इतने अध्याचन नहीं आए हैं कि आयोग नोटिफिकेशन निकाले। और अध्याचन जो आए हैं तो उसमें एसडीएम और डिप्टी एसपी के जो पद हैं वो कितने हैं, ये सारी चीज़ें। तो देखिए अभी तक जो अध्याचन आए हुए हैं तो जानकारी के अनुसार जो जानकारी पता चली है कि इसमें एसडीएम के और डीवाईएसपी के एक भी पद नहीं है अभी तक जो मुझे अपडेट मिली थी उसके अनुसार। तो आप सोचेंगे क्या इस बार ऐसा होगा कि एसडीएम और डीवाईएसपी के पद ही नहीं आएंगे? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अध्याचन अभी आना शुरू हुए हैं और कई सारे आपको इसमें एसडीएम और डीवाईएसपी के पद देखने को जरूर मिलेंगे और इनकी जो संख्या है वो लगभग 100 के आसपास रहेगी और कुल जो वैकेंसी है वो 400 से 450 पदों के बीच में जो है वो होगी। तो अभी तो अध्याचन आना शुरू ही हुआ है, अभी तो आगे बहुत सारे अध्याचन जो हैं वो आने हैं और आगे जैसे ही जो अध्याचन आएंगे और एसडीएम की, डीवाईएसपी की, जो भी जितने भी जो अध्याचन है वो आएंगे तो जानकारी मिलेगी, तो निश्चित तौर पर आपके साथ शेयर की जाएगी। और इसका जो नोटिफिकेशन है आपको फरवरी के सेकंड या थर्ड वीक के समथिंग देखने को मिल जाएगा, क्योंकि आयोग भी तभी नोटिफिकेशन जारी करता है जब ठीक-ठाक मात्रा में जो अध्याचन है वो आ जाते हैं सभी विभागों से। तो एसडीएम और डीवाईएसपी के पद तो आएंगे ही, और जो बात पता चली है कि लगभग 100 के समथिंग आपको इनके पद जो हैं देखने को मिलेंगे। बाकी कुल वैकेंसी तो आपको बता ही दी है। तो आगे जो भी अपडेट आती है तो इसी चैनल के माध्यम से आपको जानकारी प्राप्त हो जाएगी। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को पहले सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.